अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम। क्या हाल चाल है आप लोगों के? ठीक है, उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। ठीक है, हमारा लेक्चर नेक्स्ट स्टार्ट हो चुका हो, हो चुका हुआ है और आज हमने यूनिट नंबर थ्री स्टार्ट करना है MDCAT के सिलेबस से, और ये NUMS के अंदर भी शामिल है, वो आप मैच कर सकते हैं, सिलेबस आपके सामने होंगे। So today we will discuss about chromosomes and DNA। ये सेकेंड ईयर के सिलेबस में शामिल है। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े कमाल के कॉन्सेप्ट्स हैं इसमें, तो आप लोगों ने ध्यान से देखना है, ठीक है। चलें जी बच्चों, लेक्चर हमारा स्टार्ट हो चुका हुआ है। आप लोगों के कमेंट्स मेरे सामने अभी नहीं आ रहे हैं, वाई दिस इज़ प्रॉब्लम। जल्दी से मेरे सामने कमेंट्स आ जाएं तो मैं आप लोगों को जो है आज का लेक्चर स्टार्ट करवाता हूँ। Today we will discuss about, मैंने आपको जैसे कल भी कहा था डिस्कस करके आना, सॉरी रीड करके आना Chromosomes एंड DNA के बारे में, ठीक है। तो उम्मीद है रीड किया होगा आपने। ये लाइन क्यों नहीं सीधी लग रही? ठीक है, अब सीधी लग गई है। चलें जी सर, एफएलपी का बता दें जी। एफएलपी यूनिट नंबर टू टू का होगा, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स में से, ठीक है। एफएलपी में सारे बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स के क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें carbohydrates, protein, lipids, nucleic acids, water, ये सारा जो सिलेबस है ये आपका शामिल होगा। बात समझ आ गई बच्चों? चलें, और अगर आपने कोई मुझसे बात पूछनी है, चलें एफएलपी के हवाले से भी अगर आपने कुछ पूछना है तो जल्दी से मुझसे पूछ सकते हैं। हाँ हाँ जी बच्चों, if you have any question जो है रिगार्डिंग एफएलपी या किसी और चीज़ के हवाले से अगर आपने मुझे क्वेश्चन करना है तो आप मुझसे कर सकते हैं, ठीक है।
चलें सर, कल ही है एफ एल पी जी, बिल्कुल कल ही है। अच्छा, हमारा एंजाइम्स अभी रहता है क्या? एंजाइम्स हमने नहीं पढ़ा अभी तक? ओ, अभी तो एंजाइम करना है हमने। शिट। अच्छा, मुझे लगा था कि हमने एंजाइम्स का चैप्टर कर लिया। सो बताएं अब क्या करना चाहिए। ठीक है सर, आपकी आवाज़ और वीडियो में फ़र्क आ रहा है, बाकी टीचर्स की आवाज़ ठीक थी। बेटे मेरे आज ना थोड़ी त, थोड़ी तबीयत सेट नहीं है, इसलिए आपको लग रहा है कि आवाज़ में थोड़ा फ़र्क है। ठीक है, चलें, एफ एल पी सैटरडे को ही होगा। चलें मुझे बताएं अब क्या करना चाहिए, क्योंकि आपके टेस्ट में तो एंजाइम्स भी शामिल है और टेस्ट बना पड़ा है, उसमें एंजाइम है ही है। तो अब बताएं आप एंजाइम कर लें आज या फिर जो टॉपिक मैंने लिखा हुआ है क्रोमोसोम एंड DNA यही कर लें। बताएं, जो ज़्यादा बच्चे कहेंगे फिर उस लिहाज से हम कर लेंगे। एंजाइम करें या क्रोमोसोम एंड DNA। अब जो आ, सर चैप्टर टू है कल एफ एल पी में, जी बेटे चैप्टर टू ही है, मैंने अभी आपको बता दिया है। बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स का कंप्लीट चैप्टर शामिल है, कंप्लीट चैप्टर जो है ना वो शामिल है सिलेबस के अंदर, जो कि एफ एल पी में आएगा आपका। सो ये नोट कर लें। आज ना मेरा बिरयानी खाने का बड़ा दिल कर रहा है और मुझे मिल नहीं रही, इसलिए ना मेरी तबीयत थोड़ी डाउन हुई हुई है, भूख बड़ी लगी हुई <laughs> भूख बड़ी लगी हुई है। और पंजाबी में कहता ना भुख बड़ी लगी है यार, की करिए। हाँ जी बच्चों, एंजाइम्स करना है या सर ये टॉपिक भी टेस्ट में है? जी बिल्कुल ये टॉपिक है। चलें फिर एंजाइम करते हैं, अल्लाह का नाम लेके एंजाइम शुरू करते हैं, क्या ख्याल है? Are you with me students? Hello students, are you with me और not? If you are with me, आज आपको मैं पूरा एंजाइम्स का जो टॉपिक है वो करवा दूंगा, इंशाल्लाह आपको अफाका होगा। ठीक है सर, मैंने पुलाव खाया तो मेरी मेरे घर भी भेज देते ज़रा थोड़ा सा, मैं भी खा लेता। अच्छा चलें बच्चे एंजाइम स्टार्ट करते हैं। अब सवाल ये है कि एंजाइम्स क्यों पढ़ना है हमने आज के आ, इस इस चैप्टर में एंजाइम्स का क्या काम है। ठीक है, तो याद रखें एंजाइम चूँकि प्रोटीन्स हैं इसलिए एंजाइम्स को हमने यहाँ पे पढ़ना है। सो एंजाइम्स बहुत ही आसान है, इसके सिर्फ एमसीक्यूज़ हम डिस्कस करेंगे और मेन कॉन्सेप्ट जो मुझे लगेगा कि आपको नहीं आते वो मैं आप लोगों को समझा दूंगा। तो here we go to the enzymes. तो पहला एमसीक्यू है जी बच्चों, सर ये सपोज कर लेंगे आपने बिरयानी खाई है और बिल्कुल ठीक हो जाएं। जी बिल्कुल ठीक ही हूँ, मुझे क्या हुआ है, बस थोड़ी सी तबीयत डाउन थी, वो बिरयानी की वजह से नहीं, वो किसी और वजह से थी। चलें बच्चे, एंजाइम्स बेसिकली बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स ही हैं, प्रोटीन्स हैं और ये ग्लोबुलर प्रोटीन है। ग्लोबुलर प्रोटीन है तो इसका मतलब एक बात तो क्लियर है कि enzymes सर आप सारी एग्जांपल बिरयानी की दीजिएगा, नहीं पुत्र फिर मुझे खुद भूख लग जाएगी। ये देखें जी, ये एक एंजाइम है, प्रोटीन बनकर आ गई, ये प्रोटीन की चेन है, इसकी कॉइलिंग होती है और कॉइलिंग होने के बाद ये इस तरह से ग्लोबुलर, ऐसे ग्लोबुलर स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है protein. So now this protein is the enzyme. Enzyme इस शेप में आके काम करने के काबिल हो जाता है। सो एंजाइम के स्ट्रक्चर के अंदर टर्शरी स्ट्रक्चर जो है ना वो इम्पोर्टेंट है। ये देखें, जब एंजाइम का ये वाला स्ट्रक्चर होगा ना, ये ऐसा, जब ऐसा स्ट्रक्चर हो जाएगा तो एंजाइम डी नेचर कहलाएगा, वो अपना काम नहीं करेगा। ठीक है, एंजाइम सिर्फ तभी काम करेगा जब एंजाइम्स की शक्ल ऐसी होगी। ये देखें इस तरह, ये मैंने पूरी चेन को फोल्ड कर दिया है, फोल्ड करके ये बॉल बन गई है। ये बॉल काम करेगी, अगर ये बॉल नहीं होगी तो काम नहीं करेगी। सर क्रोमोसोम में DNA भी एफएलपी में है, बंदे मारने ने, क्रोमोसोम DNA एफएलपी में बिल्कुल भी शामिल नहीं है। चलें, एंजाइम्स के बगैर बहुत ज़्यादा जो बायोकेमिकल रिएक्शंस की स्पीड है वो कम हो जाती है। कंपोजिशंस सबसे पहले हम देखते हैं, कंपोजिशन देखते हैं एंजाइम्स की। ठीक है, ये मैं अब मिटा रहा हूँ। कंपोजिशन क्या है जी एंजाइम की? एंजाइम्स प्रोटीन है, मैंने आपको बता दिया, और एंजाइम की जो प्रोटीन होगी वो भी पॉलीपेप्टाइड चेन है, और वो पॉलीपेप्टाइड चेन आपको पता है अमाइनो एसिड से ही मिलकर बनी हुई होगी। ठीक है, कंपोजिशन क्या है जी? ये प्रोटीन्स हैं, और प्रोटीन भी कौन सी हैं जी? ग्लोबुलर। प्रोटीन भी कौन सी हैं? ग्लोबुलर। ग्लोबुलर प्रोटीन है, तो इनमें जो स्ट्रक्चर होगा दैट विल बी टर्शरी, और इनकी जो पॉलीपेप्टाइड चेन है उनके अंदर अमाइनो एसिड्स ही होंगे। सो अगर आप चाहते हैं आपकी बॉडी में अमाइनो एसिड एंजाइम बहुत ज़्यादा काम करें, अच्छे काम करें, तो आपको प्रोटीन खानी चाहिए। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद एक और बात याद याद रखें कि अगर एंजाइम्स के अंदर भी चेन ज़्यादा हैं, अगर पॉलीपेप्टाइड चेन ज़्यादा हैं तो वो टर्शरी से क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में भी जा सकती हैं, लेकिन मेनली इनका जो स्ट्रक्चर होगा क्वाटरनरी, स्पेलिंग यही है ना, क्वाटरनरी। ठीक है, जब चेन ज़्यादा हो जाएंगी ना तब वो क्वाटरनरी में जाएंगी। अगर एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन है तो क्वाटरनरी, अगर ज़्यादा सॉरी टर्शरी, अगर ज़्यादा चेन्स हैं तो क्वाटरनरी, लेकिन होंगी वो ग्लोबुलरी, होंगी ग्लोबुलरी। ठीक है, चलें एंजाइम के स्ट्रक्चर पे चलें कंपोजिशन के बाद। हाँ, और ये प्रोटीन किससे मिलके बनेगी? अमाइनो एसिड से। स्ट्रक्चर पे चलें तो एंजाइम के दो पार्ट्स होते हैं, एंजाइम के दो पार्ट्स होते हैं। ये अगर आपका एंजाइम है तो इस एंजाइम के दो पार्ट होंगे। एक आपका जो एंजाइम है उसकी एक्टिव साइट होगी, ये एक्टिव साइट है, ये एक्टिव साइट है, और ये जो बाकी का स्ट्रक्चर है ये बल्क बल्क स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो आपका आ, एमसीक्यू बनेगा यहाँ पे बहुत ही important, function of function of bulk structure bulk structure of enzyme of enzyme is, ठीक है, यानी ये जो पूरा एंजाइम का स्ट्रक्चर है बल्क वाला, इसका स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है। तो आपने बताना है अल्फ़ा, इसका स्ट्रक्चर कैटालिसिस है, कैटालिसिस है, binding with binding with substrate है, और उसके अलावा चार्ली आपके पास आएगा, इसका स्ट्रक्चर मेंटेनेंस है या इसका कोई भी काम नहीं है, कोई फंक्शन नहीं है। तो बच्चों क्या लगता है आपको, आपको क्या लगता है कि जो बाकी का बल्क स्ट्रक्चर है इसका क्या काम है? शाबाश सर, एमसीक्यूज़ में टर्शरी लिखें फिर। जी एमसीक्यूज़ में टर्शरी ही आएगा, ठीक है, आम तौर पे, लेकिन अगर टर्शरी क्वाटरनरी, अगर ये हो क्वाटरनरी और टर्शरी फिर वही आएगा, लेकिन आमतौर पर ये एमसीक्यूज़ नहीं आता, ठीक है। चलें, क्या ऑप्शन है जी? बीटा यानी बाइंडिंग सबस्ट्रेट, नो, बीटा नहीं है, कैटालिसिस भी नहीं है। याद रखें जो बल्क स्ट्रक्चर है उसने एंजाइम का ग्लोबुलर स्ट्रक्चर मेंटेन करना होता है, maintenance of globular structure maintain करना होता है, उसका नाम, उसका काम कैटालिसिस नहीं है और उसका काम बाइंडिंग सबस्ट्रेट भी नहीं है। सो ये जो पूरा स्ट्रक्चर है एंजाइम का बल्क वाला, बल्क कहते हैं ज़्यादा वाला जो स्ट्रक्चर है, वो इस एंजाइम के ग्लोबुलर स्ट्रक्चर को मेंटेन कर रहा होता है, ठीक है। और याद रखें एक्टिव साइट वो आ, क्या नाम है, जगह होती है जो कैटालिसिस भी करवाती है और बाइंड सबस्ट्रेट को बाइंड भी करती है। तो अगर मैं यहाँ पे एमसीक्यू चेंज कर दूँ function of active site of enzyme, तो मुझे डी ऑप्शन में बोथ ए एंड बी लिखना पड़ेगा, बोथ ए एंड बी, और इसको टिक करना पड़ेगा। This is the function of active site. Active site का फंक्शन क्या होगा, वो कैटालिसिस में भी इन्वॉल्व है और बाइंडिंग साइट के बाइंडिंग सबस्ट्रेट को बाइंड करने के अंदर भी इन्वॉल्व है, ठीक है। अब किस तरह से ये बाइंड करती है उसको हम देख लेते हैं। उसको देखने के लिए हमें एक्टिव साइट के अंदर वाले पोर्शंस को स्टडी करना पड़ेगा। एक्टिव साइट।
की दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। इसकी जो फीचर्स हैं, एक तो एक्टिव साइट की जो शेप होती है वो स्पेसिफिक होती है, स्पेसिफिक शेप, इसको ज़रा अच्छा सा खूबसूरत सा करके लिख लें। एक्टिव साइट की जो फीचर्स हैं वो दो हैं, एक तो इसकी स्पेसिफिक शेप है और एक इसके ऊपर चार्ज होता है। ये दो चीज़ें एक्टिव साइट की आपने याद रखनी। और ये क्यों होती हैं? ये उन्हीं अमाइनो एसिड्स की वजह से होती हैं जो अमाइनो एसिड्स एक्टिव साइट के अंदर मौजूद होते हैं। और वो कितने मौजूद होते हैं? थोड़े से, थोड़े से अमाइनो एसिड्स एक्टिव साइट में मौजूद हैं, बाकी सारे अमाइनो एसिड जो है ना वो बल्क स्ट्रक्चर में मौजूद है। सो जिस तरह अमाइनो एसिड्स की ओरिएंटेशन होगी, जिस तरह अमाइनो एसिड्स अपने आप को ओरिएंट करेंगे और जो अमाइनो एसिड्स पर चार्ज होगा, एक्टिव साइट के अमाइनो एसिड्स पर चार्ज होगा, वही चार्ज और उसी तरह की शेप फिर एक्टिव साइट की नि-, की निकल कर सामने आएगी, ठीक है। नॉन कम्पिटेटिव सबस्ट्रेट बेटे वो आगे आएगा, फिर हम डिस्कस करेंगे। एक्टिव साइट के रीजन्स देख लेते हैं, यानी पार्ट्स। कुछ बच्चे समझते हैं कि एक्टिव साइट की, अ, ये टाइप्स हैं, these are not types, these are the regions, यानी हिस्से हैं। एक्टिव साइट के अंदर दो हिस्से मिलते हैं, उनमें से जो पहला हिस्सा होता है that is called binding, binding site, और जो दूसरा हिस्सा होता है उसको हम नाम देते हैं कैटालिटिक साइट। चलें, तो इसको भी आपने एमसीक्यूज़ में याद रखना है, तो एमसीक्यूज़ लिख लेते हैं, डायरेक्ट एमसीक्यूज़ लिख लेते हैं कि recognition, recognition of a substrate, of a substrate is the function of, is the function of, alpha है जी active site, active site, beta है आपके पास बाइंडिंग साइट, और चार्ली है कैटालिटिक साइट, ठीक है, और डेल्टा है आप, आप आपके पास, अ, all of these, all of these. तो इसको पहचान लें कि आपके कौन से पार्ट का फंक्शन जो है वो सबस्ट्रेट को पहचानना है, रिकग्नाइज करना है। Binding site and catalytic, no it's not, आपका आंसर होगा बाइंडिंग साइट, ठीक है। दोनों का ये फंक्शन नहीं है, ये फंक्शन सिर्फ बाइंडिंग साइट का ही है। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि कैटालिसिस किसका फंक्शन है, कैटालिसिस किसका फंक्शन है, प्रोडक्ट बनाना किसका फंक्शन है, तो वो कैटालिटिक साइट का फंक्शन होता है। ये भी क्लियर हो गया। उसके बाद हम इसके मज़ीद कुछ पैरामीटर्स को स्टडी करते हैं जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ को फैक्टर आती है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है ना वो को फैक्टर आती है, that is non protein part. याद रखें एंजाइम पूरे का पूरा प्रोटीन होता है, लेकिन सम टाइम उसके साथ कुछ नॉन प्रोटीन पार्ट्स भी जो है ना वो बाइंड हो जाते हैं। सम टाइम नॉन प्रोटीन पार्ट, वो जो नॉन प्रोटीन पार्ट बाइंड होते हैं ना आगे, उनको हम को फैक्टर कहते हैं। मसलन अब इधर यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा मैंने हाईलाइट किया है इधर, ये हिस्सा नॉन प्रोटीन पार्ट है, ये एक्टिव साइट के साथ जुड़ा हुआ होगा और ये हेल्प करेगा इसको, ये हेल्प करेगा, ठीक है, हेल्प करेगा कैटालिसिस के अंदर हेल्प करेगा और सबस्ट्रेट को बाइंड करने में हेल्प करेगा। सो इसको समझने के लिए इसका एमसीक्यूज जो है वो लिखते हैं। Which is which of the following which of the following is the role of is the role of cofactor. Cofactor का क्या लगता है आपको, क्या रोल है? मुझे तो कुछ आ, लगता है, चेक करते हैं क्या लगता है। को फैक्टर का पहला रोल है act as bridge, act as bridge between substrate and active site, and active, ये एक्टिव साइट और सबस्ट्रेट के दरमियान ब्रिज का काम करता है, ठीक है, एंजाइम या एक्टिव साइट कह लें। और बीटा ऑप्शन है प्रोवाइड प्रोवाइड्स केमिकल एनर्जी, क्या ये इसका काम है? चार्ली कर लें, takes part takes part in reaction, क्या ये रिएक्शन में हिस्सा लेता है? या डेल्टा कर लें ऑल ऑफ दीज। तो कौन सा फंक्शन है बच्चों को फैक्टर का इस एमसीक्यूज के मुताबिक आपको क्या लगता है, क्या लगता है बच्चों? जल्दी से देखें को फैक्टर का काम इसमें से क्या क्या हो सकता है। टाइम ना लगाया करें, जल्दी जल्दी से जवाब दे दिया करें। चलें जी शाबाश। तो याद रखें बच्चों, ठीक है, तीनों काम तीनों काम एक्टिव को फैक्टर के होते हैं, ठीक है जी, तीनों काम होते हैं। तो जो एक बी ए कह रहे हैं वो गलत है, ए नहीं है, ए तो सिर्फ इसका एक काम है। सम टाइम ये केमिकल एनर्जी प्रोवाइड करता है और सम टाइम तो ये केमिकल रिएक्शन में डायरेक्टली हिस्सा लेता है। सो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दीज। तो इसकी आगे टाइप्स बना लेते हैं जी। को फैक्टर की टाइप्स कौन कौन सी हो सकती हैं? को फैक्टर को फैक्टर की जो टाइप्स हैं वो दो तरह की होती हैं, दो तरह की टाइप्स होती हैं। कुछ को हम ऑर्गेनिक कहते हैं और कुछ को हम इनऑर्गेनिक जो है वो नाम देते हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। ये देखें, को फैक्टर में भी क्लासिफाइड है। आप ये टेबल बना लेंगे तो इंशाल्लाह आपको अफाका हो जाएगा। को फैक्टर में भी इनऑर्गेनिक और इट में भी ऑर्गेनिक। इनऑर्गेनिक के अंदर आपकी एग्जांपल आती है एक्टिवेटर। एक्टिवेटर, एक्टिवेटर में डीटैचेबल, डीटैचेबल आइंस होते हैं, मेटल आइन डीटैचेबल होते हैं और मेटल आइंस जो है ना वो को फैक्टर के तौर पर रोल प्ले करते हैं। एग्जाम्पल जो है वो लिखी हुई है कॉपर आइन, जिंक आइन वगैरह। इसका मतलब ये है कि जिन रिएक्शंस में एक्टिवेटर काम कर रहे होते हैं उन रिएक्शंस की कैटालिसिस उस वक्त तक नहीं होगी जब तक आइन नहीं आएगा। मेन एक एंजाइम वहाँ पे पड़ा हुआ है, वो रिएक्शन करने लगा है, नहीं कर रहा। जब वो आइन आएगा, अगर उसको कॉपर आइन, आइन चाहिए तो कॉपर आइन आएगा तो वो अपना काम शुरू करेगा, अगर उसको जिंक आइन चाहिए तो जिंक आइन आएगा तो वो अपना काम शुरू करेगा। इसीलिए इसको एक्टिवेटर का नाम दिया है। और ये डिटैचेबल क्यों है? क्योंकि ये अलग हो सकता है बाद में, ये बाद में अलग हो सकता है, ये स्ट्रॉन्गली बॉन्डेड नहीं होता। लें जी, उसके बाद ऑर्गेनिक को मज़ीद दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं। पहली टाइप है प्रोस्थेटिक ग्रुप, प्रोस्थेटिक ग्रुप, और दूसरी टाइप है कोएंजाइम। कोएंजाइम प्रोस्थेटिक ग्रुप जो है ना ये डिटैचेबल नहीं होता, ये बहुत स्ट्रॉन्गली बॉन्डेड होता है, कोवलेंटली बॉन्डेड होता है, कोवलेंटली बॉन्डेड होता है with the with the protein part. और कोएंजाइम अल्लाह भला करे आपका लूजली बॉन्डेड होता है, लूजली बॉन्डेड होता है विद द प्रोटीन पार्ट। इसकी एग्जांपल आपने मेटल आइंस लिखी हैं तो इसकी एग्जांपल आप लिख लें प्रोस्थेटिक ग्रुप की हीम, हीम एग्जांपल लिख लें haem of haemoglobin, haem of haemoglobin, यानी हीमोग्लोबिन की चेन के अंदर जो हीम है वो जब तक नहीं ना आएगा तब तक हीमोग्लोबिन प्रोटीन अपनी काम अपना काम नहीं करेगी। कोएंजाइम हमने बड़े मशहूर पढ़ने हैं बायो एनर्जेटिक्स में, F A D, N A D, ये सब कोएंजाइम्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। ठीक है बच्चों।
यहाँ तक आपको मेरा ख्याल है बात क्लियर हो गई है। इसका मतलब जब तक ये नॉन प्रोटीन पार्ट नहीं आएगा तब तक एंजाइम अपना काम नहीं कर पाएगा। लें जी, अब आपके पास एक एमसीक्यू है, which of the following, which of the following is correct statement. Correct statement कौन सी है? आपके पास अल, अल्फा है, all enzymes, all enzymes need cofactor. उसके बाद बीटा है आपके पास, all enzymes do not need cofactor. Charlie है, some enzymes, some enzymes do, some enzymes need cofactor. उसके बाद आपके पास डेल्टा है, some enzymes, some enzymes are not proteins. चलें जी, जल्दी से चेक करें इसमें से कौन सी आपको ऑप्शन सही लगती है। Hurry up students, hurry up. कौन सी ऑप्शन ठीक है जी? शाबाश, तो थर्ड ऑप्शन चार्ली ऑप्शन ठीक है, सम एंजाइम्स नीड कोफैक्टर। इससे यह साबित होता है कि तमाम एंजाइम्स को कोफैक्टर नहीं चाहिए होता, ठीक है। कुछ एंजाइम्स बगैर कोफैक्टर के काम करते हैं और कुछ एंजाइम्स को कोफैक्टर चाहिए होता है। हर एंजाइम को कोफैक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कोएंजाइम की एक और एग्जांपल भी लिख लें आप यहाँ पे, विटामिन्स। वाइटा, अब विटामिन्स जो है ना, इसके बारे में एक एमसीक्यू है जी आपके बुक में जो आपने याद रखना है। मैं वैसे ही सेंटेंस लिख देता हूँ, आपको याद रहेगा। They also, they are also needed in small amounts. जिस तरह एंजाइम्स की बहुत थोड़ी अमाउंट चाहिए होती है, वो बार बार यूज़ हो जाती है, ऐसे ही विटामिन्स की भी बहुत थोड़ी अमाउंट चाहिए होती है, वो बार बार इस्तेमाल होती चली जाती है। आपको पता है हम लोग कहते हैं जी आपके अंदर विटामिन डी की कमी हो गई है, विटामिन सी की कमी हो गई है, तो ये सारे विटामिन क्या कर रहे होते हैं, ये हमारे एंजाइम्स के हेल्पर होते हैं। सो को फैक्टर को मैं हेल्पर भी कहता हूँ, को फैक्टर को मैं हेल्पर भी कहता हूँ। सो वाइटामिन्स थोड़े से हमने खाने होते हैं, लेकिन ये हमारे एंजाइम्स के बहुत प्यारे हेल्पर हैं। सो इन हेल्पर्स के बगैर एंजाइम्स तेज़ काम नहीं करते हैं। इसलिए आपको पता होना चाहिए कि विटामिन्स बड़े इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी में। नेक्स्ट आप लोगों का अकरेंस के एमसीक्यूज़ आएंगे कि एमसीक्यूज़ के एंजाइम्स होते कहाँ पर हैं, और मैं एक ही एमसीक्यू सॉल्व सॉल्व करवाता हूँ, उससे आपको पता चल जाएगा कि एंजाइम्स की अकरेंस क्या है। लें जी, एमसीक्यू है जी आपका अकरेंस के हिसाब से, अकरेंस के हिसाब से आपका एमसीक्यू बने बनेगा enzymes enzymes involved involved in glycolysis glycolysis are present in। Alpha है जी आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, बीटा है आपके पास साइटोसोल, चार्ली है आपके पास क्लोरोप्लास्ट और डेल्टा है आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया, वो तो हो गया है। डेल्टा है आपके पास राइबोसोम। चलिए इससे आपको अकरेंस का अंदाज़ा हो जाए हो जाएगा। कमी क्यों होती है जब रीयूजेबल है, एक बार खा के जान छोड़ा जाए <laughs> ज़ाया भी तो हो जाते हैं ना, इसलिए और चाहिए होते हैं। आप ग्रो भी तो हो रहे हैं, आप भी ग्रो ना ना हो फिर आप भी तो ग्रो होते हैं ना, आप आप जितने हैं उतने ही रहें, आप क्यों बड़े हो रहे हैं? ठीक है, आप बड़े हो रहे हैं, मज़ीद एंजाइम बन रहे हैं, तो उनके लिए मज़ीद चाहिए होती है। स्मॉल अमाउंट मज़ीद एंजाइम्स के लिए चाहिए होगी। एक जो खाए हैं वो अपने आरे लग गए हैं, जो मज़ीद एंजाइम बनेंगे उनको मज़ीद चाहिए होंगे, ताकि आपकी ग्रोथ और डेवलपमेंट होती चली जाए। हाँ जी बच्चों, कहाँ पे होंगे? ये ए कौन कह रहा है और डी कौन कह रहा है? बुरी बात बेटे, ऑल ऑफ these कौन कह रहा है? बुरी बात, गलत बता रहे हैं जी, कुछ बच्चे ठीक बता रहे हैं। ग्लाइकोलिसिस जहाँ पर होती है उसके एंजाइम भी वहीं पर होते हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, जहाँ पे किसी रिएक्शन ने वकूए पजीर होना है उसके एंजाइम भी वहीं होंगे। अगर रेस्पिरेशन के एंजाइम देखें, क्रेब्स साइकिल के देखें तो वो माइटोकॉन्ड्रिया में होंगे। अगर फोटोसिंथेसिस के एंजाइम को ढूंढें तो वो आपको क्लोरोप्लास्ट में मिलेंगे। अगर प्रोटीन बनाने के एंजाइम ढूंढें तो वो राइबोसोम पे मिलेंगे। लेकिन ग्लाइकोलिसिस आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं होती, ये अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें। कुछ बच्चे समझते हैं ग्लाइकोलिसिस रेस्पिरेशन का पहला स्टेप है, रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया में होती है तो क्या ग्लाइकोलिसिस भी माइटोकॉन्ड्रिया में होती है? नहीं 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 नहीं, ग्लाइकोलिसिस ग्लाइकोलिसिस साइटोसोल में होती है। ग्लाइकोलिसिस साइटोसोल यानी साइटोप्लाज्म में होती है। ठीक है, चलें, मेरा ख्याल है अब आपको ये चीज़ें समझ आ गई हैं।
एंजाइम्स या कैरेक्टरिस्टिक्स जो है ना वो आप लोग खुद कर लें, उसमें मेरा नहीं ख्याल कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस है। मैं अब आपको एंजाइम्स के काम करने का तरीका समझा देता हूँ। एंजाइम्स काम कैसे करते हैं? एंजाइम अपने साथ सबस्ट्रेट को अटैच करते हैं। ये अपने साथ सबस्ट्रेट को जब अटैच करते हैं तो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनता है और उसके बाद एंजाइम्स अलग हो जाते हैं और प्रोडक्ट अलग हो जाते हैं। एंजाइम अलग और प्रोडक्ट अलग। बेसिकली जो सबस्ट्रेट होते हैं ना वो वैसे भी प्रोडक्ट बना रहे होते हैं। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे आ, ये एक सबस्ट्रेट है, ठीक है जी, ये दूसरा सबस्ट्रेट है, ये दूसरा सबस्ट्रेट है, ठीक है, ये सबस्ट्रेट नंबर वन है और ये सबस्ट्रेट नंबर टू है। अब ये दोनों रिएक्शन करेंगे, ये दोनों रिएक्शन करेंगे और दोनों प्रोडक्ट बना देंगे। मैंने जो आपके सामने ये तस्वीर बनाई है, दिस तस्वीर इज़ नोन एज, ये भी आपसे मैं एमसीक्यूज़ के हवाले से पूछता हूँ कि जो मैंने आपके सामने तस्वीर बनाई है ये तस्वीर कौन सी है? अल्फ़ा है आपके पास, क्या ये मेटाबॉलिज्म है, क्या ये कैटाबॉलिज्म है, क्या ये एनाबॉलिज्म है? ध्यान से समझ लें बच्चों, या ये ऑल ऑफ दीज है। ये जो मैंने आपके सामने तस्वीर बनाई है ये क्या है? हाँ जी, मेटाबॉलिज्म है, कैटाबॉलिज्म है या एनाबॉलिज्म है? जल्दी से देखें। ये मैंने एंजाइम्स के बगैर ही बनाई है। ये सबस्ट्रेट नंबर वन है, ये सबस्ट्रेट नंबर टू है और दोनों मिलकर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए हैं। सबस्ट्रेट वन प्लस सबस्ट्रेट टू दोनों मिलकर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए हैं। इस तरह के प्रोसेस को क्या नाम देंगे बच्चों? कैटाबॉलिज्म। माशाल्लाह, कैटाबॉलिज्म। बेटे कैटा याद रखें, कैटा में लफ्ज़ काटा है, काटा। जब आप किसी को ब्रेक डाउन करते हैं ना तो वो काटा होती है, मीन काट रहे हैं चीज़ों को, इसलिए यहाँ पे काटा नहीं आएगा, एनाबॉलिज्म है। जब दो छोटे मॉलिक्यूल्स को मिला के एक बड़ा मॉलिक्यूल बना रहे हैं ना, this is anabolism. So anabolism तो आपने सीख ली, चाहे वो कैटाबॉलिज्म हो चाहे वो एनाबॉलिज्म हो, उसको हम मेटाबॉलिज्म कहेंगे। अब कैटाबॉलिज्म कैसे मैं बनाता हूँ आपके सामने, अगर ये दोबारा से टूट जाए, अगर ये दोबारा से टूट जाए ऐसे, ये दोबारा से टूट जाए और दोबारा से वही बन जाए, अब ये कैटाबॉलिज्म है। सो कैटा हो या एना हो, वो होती मेटाबॉलिज्म ही है, उसको स्पीड अप करना है एंजाइम ने। अब मैं आपको एंजाइम्स का असल चेहरा सुनाता हूँ, एंजाइम का असल चेहरा होता क्या है। ये रिएक्शन हो रहा है ना, ये रिएक्शन हो रहा है बहुत स्लो स्पीड के साथ। इसमें क्या होता है जी, 24 घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर इस प्रोडक्ट के, इस प्रोडक्ट के 0.00001 मोल पैदा होते हैं, सपोज है, ठीक है। 24 घंटे के अंदर इस प्रोडक्ट के कितने मोल पैदा होते हैं बगैर एंजाइम के, 0.0001 मोल। इन दोनों को आपस में रिएक्शन करने में बड़ा टाइम लगता है, दोनों आपस में फिट बड़ी मुश्किल से होते हैं, खुद ब खुद हो रहे हैं ना। सो 24 घंटे में इतने मोल पैदा हो रहे हैं, रिक्वायरमेंट ज़्यादा मोल्स की है, 10 मोल्स की है, 20 मोल्स की है। सो फिर एंजाइम आएगा। अब यहाँ पे एंजाइम की एंट्री कर एंट्री करवाते हैं, एंजाइम की एंट्री करवाते हैं जी। This is the enzyme, ये एंजाइम आएगा, एंजाइम इनके रिएक्शन को तेज़ करेगा बस, ठीक है। नहीं बेटे, सिर्फ सी ऑप्शन है, एनाबॉलिज्म करेक्ट है, ठीक है, मैंने बता दिया। ये एंजाइम इन दोनों सबस्ट्रेट को अट्रैक्ट करेगा और अपने अंदर बाइंड करने की कोशिश करेगा। ये देखें, ये एंजाइम आ गया, ये इसके ऊपर सबस्ट्रेट है, ठीक है। अब मैं इसको आपको बता रहा हूँ काम चलेगा कैसे। ये एंजाइम है और ये सबस्ट्रेट है, ये दोनों दोनों सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट नंबर वन भी और टू भी, ये एंजाइम की एक्टिव साइट में जाके बाइंड हो जाएंगे और एंजाइम का सबस्ट्रेट के साथ कॉम्प्लेक्स पैदा हो जाएगा। क्या पैदा हो जाएगा? E S complex. चलें जी, ये ई एस कॉम्प्लेक्स है, टेढ़ा हो गया ना, इसको थोड़ा सी, सीधा कर लो ताकि प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, सीधा हो जा। लें जी, ये लें, ये एंजाइम है, दोनों सबस्ट्रेट इसके अंदर जाके बाइंड हो गए हैं, दोनों सबस्ट्रेट इसके साथ जाके बाइंड हो गए हैं, एक ये बाइंड हुआ और एक ये बाइंड हो गया, ठीक है, दू, दू, दूसरा ये था। लें जी, दोनों सबस्ट्रेट इसके साथ जाके बाइंड हो गए हैं। अब ये एंजाइम जल्दी जल्दी सबस्ट्रेट को अपने साथ अट्रैक्ट करता रहेगा और उसको प्रोडक्ट में चेंज, देखते ही देखते ये प्रोडक्ट में चेंज हो जाएगा। So this is P and this is enzyme अलग, और ये जो पी है ये इसमें से बनकर बाहर निकल जाएगा, ठीक है जी।
ले जी, ये प्रोडक्ट बन गया, वो अलग हो गया। अब एंजाइम ने क्या किया, पहले से भी रिएक्शन हो रहा था, पहले 24 घंटे में क्या हो रहा था, point zero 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 one mole पैदा हो रहे थे। अब ये एंजाइम जल्दी जल्दी इसको बना के जल्दी से फिट किया भेजा, जल्दी से पैक किया भेजा, जल्दी से सबस्ट्रेट पकड़े प्रोडक्ट बनाया भेजा, सबस्ट्रेट पकड़े प्रोडक्ट बनाया भेजा। सो ये स्पीड अप कर देगा। ये जितने भी सबस्ट्रेट इसके आसपास पड़े होंगे ना इस तरह के, ये उनको पकड़ता जाएगा, प्रोडक्ट बन, बना के फेंकता जाएगा, प्रोडक्ट पकड़ता, सबस्ट्रेट पकड़ता जाएगा, प्रोडक्ट बना के फेंकता जाएगा। इसका मतलब एंजाइम की मदद से रेट ऑफ रिएक्शन तेज़ हो गया। ठीक है, पहले भी हो रहा था, पहले 24 घंटे में बहुत कम मोल बन रहे थे, अब 24 घंटे के अंदर एंजाइम्स की मदद से यूँ समझे 10 मोल्स पैदा होंगे। So this is the basic difference without enzyme and with enzyme. ठीक है, मेरा ख्याल आप लोगों को बात समझ आ गई है। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं जी फीडबैक मैकेनिज्म। अगर आपके पास एक पाथवे है रिएक्शन का, एक पाथवे है, अक्सर इस तरह होता है, साइकिल्स के अंदर होता है और जो बड़े स्टेप्स के अंदर काम होते हैं उनके अंदर ए कन्वर्ट होता है, बल्कि ए हमारा इनिशियल सबस्ट्रेट होता है, याद रखें ए जो है ना हमारा इनिशियल सबस्ट्रेट होता है, सबस्ट्रेट, और ई हमारा फाइनल प्रोडक्ट होता है। ई हमारा क्या होता है जी, फाइनल प्रोडक्ट। अब ए ने ई में कन्वर्ट होना है तो ये डायरेक्टली कन्वर्ट नहीं होगा, ये स्टेप वाइज कन्वर्ट होगा। कैसे जी, सबसे पहले ए कन्वर्ट होगा बी में, बी कन्वर्ट होगा सी में, सी कन्वर्ट होगा डी में और डी कन्वर्ट होगा ई में। ए को बी में कन्वर्ट करने के लिए इसको थोड़ा फासले पे लिखें ताकि एंजाइम के लिखने की जगह बच जाए। बी कन्वर्ट होगा सी में, लें जी, ये जो पहला स्टेप है यहाँ पे एंजाइम नंबर वन आगे काम करेगा और फिर बी को सी में कन्वर्ट करने के लिए एंजाइम नंबर टू आएगा, सी को डी में कन्वर्ट करने के लिए एंजाइम नंबर थ्री और ये यहाँ पे एंजाइम नंबर फोर आएगा, एंजाइम नंबर फोर काम करेगा। एंजाइम नंबर वन के लिए ए सबस्ट्रेट है, बी प्रोडक्ट है, टू के लिए बी सबस्ट्रेट है, सी प्रोडक्ट है, थ्री के लिए सी सबस्ट्रेट है, डी प्रोडक्ट है और फोर के लिए, इनमें से अगर एक एंजाइम भी मिस होता है ना तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप लोगों का जो पाथवे है वो बीच में ही रुक जाएगा, वो मुकम्मल कंप्लीट नहीं हो पाएगा। अब आप लोगों ने समझना कि फीडबैक कैसे होता है। अगर final product E, for example E जो है ना, इसकी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इसकी कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। सो ये ई जो है ना, इनमें से मॉलिक्यूल मूव करेंगे और वो मूव करके वापस जाएंगे किसके पास, एंजाइम नंबर वन के पास, एंजाइम नंबर वन के पास। एंजाइम नंबर वन के पास ये जाकर क्या कहेंगे, ये कहेंगे भाईजान बहुत बना लिया, बस कर जाएं, हमें मज़ीद प्रोडक्ट नहीं चाहिए।
और रिएक्शन को स्टॉप कर दें, रिएक्शन को स्टॉप कर दें। सो बैटरी बेटा चेंज करवा लेते हैं, परेशान ना हो सर, बैटरी ज़रा चेक कीजिए। तो फाइनल प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन इतनी ज़्यादा हो गई है, मैं एरो लगा रहा हूँ, एरो लगा रहा हूँ, इसका मतलब कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हाई हो गई है, बहुत ज़्यादा मॉलिक्यूल्स वहाँ पर पड़े हुए हैं। सो ये फाइनल प्रोडक्ट के मॉलिक्यूल वापस आएंगे, एंजाइम नंबर वन के पास आकर क्या कहेंगे, भाईजान बस कर दें, बहुत हो गया। इसको हम कहते हैं feedback inhibition. Feedback inhibition, inhibitor बन जाते हैं, मीन ये इनहिबिटर बन जाते हैं, इनहिबिटर बन जाते हैं, जिसको हम इनहिबिशन कहते हैं। और ये नॉन कम्पिटेटिव इनहिबिटर बनते हैं, ये एंजाइम्स के साथ आकर बाइंड हो जाते हैं और उन्हें मना कर देते हैं कि आपने अब काम नहीं करना। चलें जी, तो फाइनल प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन जब बढ़ी तो ये इस रिएक्शन को अपनी औकात पे वापस लेके आने के लिए एंजाइम नंबर वन के पास आते हैं, कहते हैं भाईजान बहुत है, बिरयानी बहुत पक चुकी है, अब बस कर दो। ठीक है, समझो ये बिरयानी पक रही है यहाँ पे, अब बिरयानी इतनी है, बहुत ज़्यादा पका दी, इतनी बंदों को खानी भी नहीं है। सो पकाने वालों को जाकर क्या कहना है, भाईजान बस कर दें, इनहिबिट हो जाएं, ताकि जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक इसको इस्तेमाल कर लिया जाए। ठीक है जी, इनहिबिशन, ये फीडबैक इनहिबिशन है कि आउटपुट ने खुद अपने एंजाइम को जाके कह दिया भाईजान ना करें, बस करें। ठीक है, उसके बाद सम टाइम फाइनल प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कम हो जाती है और इनिशियल सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है। इनिशियल सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। फिर क्या होता है, इनिशियल सबस्ट्रेट जब बढ़ जाता है तो ये ऑर्डर लेकर, रिक्वेस्ट लेकर फाइनल एंजाइम के पास जाते हैं, एंजाइम नंबर फोर के पास, और उसको कहते हैं भाईजान काम जल्दी जल्दी करो। जब ये काम जल्दी जल्दी करता है तो प्रोडक्ट ज़्यादा बनती है और पीछे से सारे स्पीड अप हो जाते हैं। सो इनिशियल सबस्ट्रेट की जब कंसंट्रेशन हाई होती है तो ये आपकी एक्टिवेशन हो जाती है, ये आपकी एक्टिवेशन है। और आखिरी स्टेप के अंदर हमेशा पाथवेज के अंदर या साइकिल्स के अंदर प्रीकर्सर रीजनरेट होता है, इसलिए हम इसको कहते हैं प्रीकर्सर एक्टिवेशन। प्रीकर्सर एक्टिवेशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि प्रीकर्सर ने ही इनिशियल सबस्ट्रेट के साथ रिएक्शन करना होता है, प्रीकर्सर ने ही इनिशियल सबस्ट्रेट से रिएक्शन करना होता है। इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ जी, कैल्विन साइकिल की, ज़रा ध्यान से देखना आपने किस तरह से ये काम होगा।
अगर मैं केल्विन साइकिल थोड़ा सा ड्रॉ करके बताऊं तो आपको पता है एक प्रीकर्सर होता है R U B P. R U B P का इनिशियल सबस्ट्रेट कार्बन डाइऑक्साइड होता है और यहाँ पे जो एंजाइम होता है वो रबिस्को होता है, रबिस्को, ठीक है। और इस तरह ये पूरा जो है ना आ, काम चल रहा होता है। इनिशियल सबस्ट्रेट की जब कंसंट्रेशन बढ़ जाती है तो इनिशियल सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन इस एंजाइम के पास आएगी और इसको कहेगी भाई जल्दी जल्दी मेरा प्रीकर्सर बनाओ ताकि मैंने अपने प्रीकर्सर के साथ रिएक्ट करके साइकिल चलाना है। सो हमेशा जो साइकिल में पहले से मौजूद हो और बाद में दोबारा रीजनरेट हो उसको प्रीकर्सर कहते हैं। और इनिशियल सबस्ट्रेट ने हमेशा प्रीकर्सर के साथ रिएक्शन करना होता है। प्रीकर्सर ने फाइनल प्रोडक्ट तो बना ली होती है लेकिन साथ उसने प्रीकर्सर, यहाँ पे फाइनल प्रोडक्ट तो बन चुकी होती है, इस एंजाइम ने आ, साथ में प्रीकर्सर भी बनाना है। सो हमेशा एक चीज़ याद र, याद रखें कि इनिशियल सबस्ट्रेट रिएक्ट ही किसके साथ करता है, प्रीकर्सर के साथ। सो प्रीकर्सर हमेशा आखिरी स्टेप के अंदर रीजनरेट होता है, प्रीकर्सर हमेशा आखिरी स्टेप में रीजनरेट होता है और अगर प्रीकर्सर नहीं होगा तो इनिशियल सबस्ट्रेट का दिल दुख जाएगा। सो वो अपना प्रीकर्सर मांगने के लिए, प्रीकर्सर को एक्टिवेट करने के लिए, प्रीकर्सर को एक्टिवेट करने वाले एंजाइम की रिक्वेस्ट करता है और उसको एक्टिवेट कर देता है। सो ये प्रीकर्सर एक्टिवेशन इस पाथवे को बढ़ाने के लिए काम आती है और फीडबैक इनहिबिशन इस पाथवे को कम करने के लिए काम आती है। फीडबैक इनहिबिशन तब होती है जब फाइनल प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ जाए और इनिशियल सबस्ट्रेट की जब कंसंट्रेशन बढ़ती है तो प्रीकर्सर एक्टिवेशन करवाता है। क्यों बच्चों समझ आ, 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 आ गई है? मैंने आपको अच्छी तरह डिटेल के साथ समझाने की कोशिश की है, इंशाल्लाह आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ठीक है, चलें जी, इनहिबिटर्स के हवाले से ये जो इनहिबिशन है ना, इस इनहिबिशन को ही अगर हम आगे लेके चलें तो आपको इनहिबिशन इनहिबिशन जो है ना वो दो तरह की मिलती है। इनहिबिटर्स दो तरह के होते हैं, वैसे तो आपको एग्जांपल सारी पता है। इनहिबिटर दो तरह के कौन से हैं, एक को हम रिवर्सिबल इनहिबिटर कहते हैं और दूसरों को हम इरिवर्सिबल इरिवर्सिबल इनहिबिटर कह रहे होते हैं। ठीक है, रिवर्सिबल इनहिबिटर जो है ना वो आगे फिर से दो किस्म के होते हैं, जिनमें आपको पहली टाइप मिलती है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स की और दूसरी टाइप मिलती है नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स की। ठीक है, इरिवर्सिबल में क्या होता है आपको पता है, जब एंजाइम के साथ कोई इनहिबिटर आके बाइंड हो जाए, मसलन ये एंजाइम है इस एंजाइम की एक्टिव साइट पे इनहिबिटर आके बाइंड हो जाए तो इनहिबिटर क्या करता है, वो रिएक्शन होने नहीं देता। रिवर्सिबल का जो इनहिबिटर है वो केमिकली भी आके बाइंड हो सकता है और याद रखें फिजिकली भी बाइंड हो सकता है। दोनों सूरतों में रिएक्शन जो है ना वो हमेशा के लिए स्टॉप हो जाएगा। इरिवर्सिबल इनहिबिटर दोनों सूरतों में हमेशा के लिए आ, उस रिएक्शन को रोक देगा। इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, सायानाइड। इरिवर्सिबल एग्जांपल एग्जांपल जो होगी इसकी वो सायानाइड है जो आपकी बुक में लिखी हुई है। सायानाइड क्या करता है, ये एक जहर है, ये जहर है जो रेस्पिरेशन में एटीपी बनाने वाली जो चेन्स होती हैं, आपको पता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के जो एंजाइम्स होते हैं, ये उनको जाके ब्लॉक कर देता है, ब्लॉक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन ही ब्लॉक हो जाएगी तो उसके नतीजे में एटीपी बनने बंद हो जाएंगे, और जब एटीपी बनने बंद हो जाएंगे तो बंदे की डेथ हो जाती है। इसलिए कहा जाता है कि जहर से बंदा मर गया है। एक्चुअली जहर सायानाइड है, सायानाइड एक्चुअली इनहिबिटर है। इनहिबिटर जाके एंजाइम्स को ब्लॉक करेगा। कौन से एंजाइम्स को? इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जो कि हमारे सेल्स में हो रही होती हैं, और एटीपी बनाने से रोक देगा। एटीपी जब नहीं बनेंगे तो बंदे की डेथ हो जाएगी। ठीक है, उसके अलावा आपको के अंदर जाती है, ये अगर बैक्टीरिया है तो बैक्टीरिया के अंदर एंजाइम को ब्लॉक कर देती है। एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया के एंजाइम को ब्लॉक कर देगी। जब बैक्टीरिया के एंजाइम ब्लॉक हो, हो, हो जाएंगे तो आपको पता है ना बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ये जो एंटीबायोटिक है ये इनहिबिटर का काम करती है बैक्टीरिया के लिए। आपको पता है बैक्टीरिया के सर्वाइवल के लिए भी ज़रूरी है कि बैक्टीरिया के एंजाइम्स प्रोडक्ट बनाते रहें। जब एंजाइम प्रोडक्ट नहीं बनेंगे ना बैक्टीरिया के अंदर तो बैक्टीरिया की भी अल्लाह के हुक्म से डेथ हो जाएगी। सो, जब कोई इन्फेक्शन होता है, जब कोई इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरिया बॉडी में जाता है, तो हम क्या लेते हैं? एंटीबायोटिक। बेसिकली हम बैक्टीरिया के एंजाइम्स के ख़िलाफ़ क्या ले रहे हैं? इनहिबिटर ले रहे हैं। वो एंजाइम्स को जाके रोकेगा, प्रोटीन बनाने को रोक देगा, आ, कुछ और चीज़ें प्रोडक्ट बनाने से रोक देगा, तो एंजाइम्स काम नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, प्रोडक्ट नहीं बनेगी तो जो बैक्टीरिया है उसकी रिप्रोडक्शन नहीं हो सकेगी, वो ग्रो नहीं कर सकेगा। तो अब पता चला बैक्टीरिया को एंटीबायोटिक कैसे मारती है जाके। कुछ एंटीबायोटिक्स मेम्ब्रेन्स पे अटैक करती है, मेम्ब्रेन वाले एंजाइम्स को ख़त्म करती हैं, कुछ DNA बनाने वाले एंजाइम्स पे जाके अटैक करती हैं। तो डिपेंड करता है कि कौन से एंजाइम वाली एंटीबायोटिक आप ले रहे हैं। So antibiotic is also a irreversible inhibitor, ये इरिवर्सिबली ब्लॉक कर देती है एंजाइम्स में होने वाले रिएक्शंस को, बैक्टीरिया में होने वाले रिएक्शन को। कंपिटेटिव कब होता है? कंपिटेटिव तब होता है जब इनहिबिटर की सबस्ट्रेट के साथ सिमिलैरिटी हो। फॉर एग्जांपल एक रिएक्शन है succinic acid सक्सीनिक एसिड अल्लाह भला करिए आपकी बुक का है, कन्वर्ट होता है जी फ्यूमेरिक एसिड में, फ्यूमेरिक फ्यूमेरिक एसिड में। ये काम क्रेब्स साइकिल में भी आपने पढ़ा है, जब सक्सीनेट फ्यूमरेट में कन्वर्ट होता है, क्रेब्स साइकिल खोल लें आपको वहाँ मिल जाएगा, सक्सीनेट फ्यूमरेट में कन्वर्ट हो रहा होता है और यहाँ पे जो एंजाइम काम करता है वो सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेज होता है, सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेज, ठीक है। अब क्या होगा अगर सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम के साथ सक्सीनिक एसिड की जगह मेलोनिक एसिड आके लग जाए, मेलोनिक एसिड आके लग जाए, ठीक है, और एंजाइम यही वाला हो, सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेज ही हो, इनके स्ट्रक्चर में थोड़ा सा फ़र्क है, हाइड्रोजन्स का फ़र्क है, आप चेक कर सकते हैं अपने डायग्राम के अंदर। सो अब जो है ना कोई प्रोडक्ट नहीं बनेगी, नो रिएक्शन। सो ये मैंने सिंपल सा लिख दिया है ताकि आपको पता चल जाए क्यों रिएक्शन नहीं हो रहा। ये जो एंजाइम है सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेज, ये सिर्फ इसको पहचानता है, ठीक है, इसको इसको गलती से पहचान लिया क्योंकि ये इससे रिजेंबल कर रहा था, इसका स्ट्रक्चर सक्सीनिक एसिड से मैच कर रहा था। सो मैच की वजह से मेलोनिक एसिड लग तो गया इसके साथ, एक्टिव साइट के साथ लग तो गया, लेकिन प्रोडक्ट कोई नहीं बनेगी। So malonic acid is the reversible inhibitor of succinic acid. अगर हम इसको न्यूट्रलाइज करना चाहते हैं, ये रिवर्सिबल क्यों है? क्योंकि इसको हम न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। क्यों न्यूट्रलाइज, कैसे न्यूट्रलाइज कर सकते हैं? कैन बी न्यूट्रलाइज, इसके इफेक्ट को ख़त्म किया जा सकता है अगर हम सबस्ट्रेट को बढ़ा दें। सक्सीनिक एसिड की अगर हम कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कर दें, बहुत ज़्यादा कर दें और मेलोनिक की कम हो, तो ज़्यादा चांस यही होगा कि इस एंजाइम के साथ असल सबस्ट्रेट बाइंड हो और वही जीत जाए। सो इस तरह रिवर्सिबल इनहिबिशन के अंदर हम सबस्ट्रेट को बढ़ा के इनहिबिशन ख़त्म कर सकते हैं। ओके हो गया, चलें जी। इसके बाद नॉन कम्पिटेटिव के बारे में बड़ा प्यारा आपको जो मैंने अभी पाथवे समझाया था वो नॉन कम्पिटेटिव इनहिबिशन थी। नॉन कम्पिटेटिव इनहिबिशन के अंदर, नॉन कम्पिटेटिव इनहिबिशन में एक स्पेशल किस्म की साइट होती है, उसको पहचान लें आप लोग। ये आपका एंजाइम है, this is active site, this is active site. यहाँ पे एक साइट होती है अदर देन एक्टिव साइट, इसको हम एलोस्टेरिक का नाम देते हैं, एलोस्टेरिक साइट। एलोस्टेरिक साइट जो है ना ये नॉन कम्पिटेटिव इनहिबिटर्स के लिए होती है। फॉर एग्जांपल अगर ये नॉन कम्पिटेटिव इनहिबिटर है, ये वाला, this is non competitive inhibitor, ये एलोस्टेरिक साइट के साथ जाके बाइंड हो, हो जाएगा। ये नॉन कम्पिटेटिव है, ये अदर देन एक्टिव साइट के साथ जाके बाइंड होता है। ये समझो बाइंड हो गया। एक्टिव साइट तो अभी भी खाली है, यहाँ पे जेन्युइन सबस्ट्रेट आके अटैच हो सकता है, ये वाला लेकिन अटैच नहीं हो पाएगा। क्यों? जैसे ही ये एलोस्टेरिक साइट पीछे से आके अटैच होगा other than active site, active site की शक्ल भी तब्दील कर देगा। जब एक्टिव साइट की शक्ल तब्दील हो जाएगी तो जेन्युइन सबस्ट्रेट भी आके बाइंड नहीं हो पाएगा, अगर ज़बरदस्ती बाइंड भी हो गया तो भी रिएक्शन नहीं हो पाएगा। So this is the allosteric site, और ये काम नॉन कम्पिटिटिव इनहिबिशन से होता है। और ये आमतौर पर जो इनहिबिशन है, फीडबैक इनहिबिशन है, उसके अंदर ये नॉन कम्पिटिटिव इनहिबिशन का अक्सर रोल होता है। सो नॉन कम्पिटिटिव की एग्जाम्पल बनेगी अक्सर फीडबैक फीडबैक जो इनहिबिटर्स होते हैं, फीडबैक जो इनहिबिटर्स होते हैं वो मोस्टली नॉन कम्पिटिटिव इनहिबिटर्स होते हैं, जो अदर देन एक्टिव साइट आके नीचे से बाइंड हो रहे होते हैं और एक्टिव साइट की शक्ल को तब्दील कर देते हैं, जिससे एक्टिव साइट पे अपना genuine substrate, genuine original substrate भी बाइंड नहीं होता, ज़बरदस्ती हो भी जाए तो रिएक्शन नहीं होगा। ठीक है जी। तो सबकी एग्जांपल्स मैंने एक्सप्लेन कर दी हैं। क्या हर एंजाइम पे एलोस्टेरिक साइट होती? नहीं बेटे, आ, किसी पे होती किसी पे नहीं होती, डिपेंड करता है कि नॉन कम्पिटिटिव इनहिबिशन उसमें है या नहीं है। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा एंजाइम का चैप्टर। उम्मीद है आप लोगों को मैंने सारा क्लियर करवा दिया है। एक चीज़ रह गई है वो आपके ऊपर मैंने छोड़ दी है, मॉडल्स। एक है लॉक एंड की मॉडल, मेरा नहीं ख्याल कि वो समझाने की ज़रूरत है, और दूसरा है induce fit model. Lock and key कहता है कि एक्टिव साइट बहुत सख्त है, और इंड्यूस फिट कहता है नहीं जी इतनी सख्त नहीं है, थोड़ी सी फ्लेक्सिबल है, माउल्ड हो सकती है सबस्ट्रेट के मुताबिक। सो ये ज़्यादा एक्सेप्टेबल है। इनके साइंसदानों के नाम भी आपने कर लेने हैं। चलें जी, इंशाल्लाह मिलते हैं कल नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अब आपका बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स का कंप्लीट चैप्टर ख़त्म हो गया है। मैंने आपको एग्जांपल्स भी बता दी इनमें से कौन नॉन कम्पिटिटिव की है और कौन कम्पिटिटिव की है और कौन सी इरिवर्सिबल की है। सो मिलते हैं। फैक्टर्स भी, जी जी फैक्टर्स भी आप लोग कर लें, उसमें कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। टेबल को अच्छी तरह देख लीजिए देख लीजिएगा। बस एक चीज़ याद रखनी है कि मैक्सिमम वहाँ पे आपने रेट ऑफ रिएक्शन लिखना है, टेम्परेचर नहीं लिखना। ऑप्टिमम टेम्परेचर या ऑप्टिमम पीएच में ना जो मैक्सिमम चीज़ होती है वो रेट ऑफ रिएक्शन होती है, टेम्परेचर या पीएच मैक्सिमम नहीं होती, वो ऑप्टिमम होती है, स्पेसिफिक होती है। लें जी, मिलते हैं कल, कल तक के लिए। टेस्ट नहीं है आज, टेस्ट नहीं है आपका, क्योंकि आज ये टॉपिक आपको मैंने एंजाइम वाला करवा कर, करवा दिया है। सो आज आप लोगों ने टेस्ट एफएलपी का तैयार करना है। सो कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।